Hello friends, welcome to my channel तो सब भारत NXT तो जानते ही होंगे भारत NXT वे यूटूब पे सबसे पहला वीडियो मैंने ही बनाया था और अब तो ये ट्रिक काफी वाइरल हो गई है और काफी जादा लोग इसका अच्छा खासा फायदा उठा रहे हैं हजारो लाको रुपए बिल्कुल फ्री में अपने क्रेडिट कार्ड से बैंक अकॉन में ट्रांसफर कर रहे हैं आज एक भारत NXT का बहुत बड़ा अपडेट आया है इस अपडेट को आपको जानना जुरूरी है अगर आप भी भारत NXT यूज़ करते हैं यह आपके काफी काम आ सकता है अब जो लोग नए हैं उनको बता दू भारत NXT ये एक बहुत ही जबड़ास्ट एप है जिसके थुरू आप अनलिमिटेट क्रेडिट कार्ड के पैसा बिल्कुल फ्री में बैंक अकॉन में ट्रांसफर कर सकते हैं बस अरते उनके पास भारत NXT कैस होना चाहिए तो मैंने वीडियो के डिस्रिप्शन में लिंक दिये मेरे लिंक से आप जैसे आप पे साइन अप करके KYC करेंगे आपको 100 भारत NXT कैस मिल जाएंगे उसे आप यूज करके करीब 10,000 रुपए अपने क्रेडिट काड से बिल्कुल फ्री में बैंक अकॉन में ट्रांसफर कर सकते हैं पहला आप 5,000 का ट्रांसफर करेंगे तो आपको और 150 NXT कैस मिल जाएंगे उसे आप फिर 15,000 रुपए के और ट्रांसफर पर यूज कर सकते हैं यानि करी 25,000 रुपए का आपका क्रेडिट कर का पेमेंट बिल्कुल फ्री में बैंक अकॉन में ट्रांसफर हो जाएगा आप यह देगे मैं 40,000 रुपए ट्रांसफर कर रहा हूँ क्लासिक पे को मैंने चूज किया 519 रुपए का मुझे यहां पर चार्ज लगेगा लेकिन मैं 519 रुपए का यह चार्ज अपने भारत NXT कैस को यूज करके जीरो कल देता हूँ अब देख सकते हैं मेरे पास केवल मेरे इसी भारत NXT एकॉन में एक लाग 37,331 रुपए का भारत NXT कैस है मेरे पास और एक अकाउंट है इसमें करीब 30,000 का भारत NXT कैस पड़ा हुआ है तो आप सो सकते हैं मैं तो करोडो रुपए बिल्कुल फ्री में बैंक अकॉन में ले सकता हूँ तो देखें 40,000 ट्रांसफर करने पे 519 रुपए का जो चार्ज लगता है जो की 1.1% का फ्राल क्लासिक पे यूज करने से चार्ज है यानि चार्जेज विवाफ हो जा रहे है 40,000 का मैं ये अमाउंट अपने SBA Simply Click Card को सेलेट करके सेंड कर रहा हूँ देखें मैंने अपने SBA Simply Click Card से ये पेमेंट कर दिया मेरा ट्रांसेक्शन सक्सेस्फूल हो गिया और कल की डेट में ये बैंक अकॉन में ट्रांसफर हो जाएगा तो देखा ना बिल्कुल फ्री में 40,000 रुपए का अमाउंट 2.25% का Cashback मिल जाएगा 2000 reward points मिल जाएगे जिसे आप 500 रुपए के Amazon voucher में convert कर सकते हैं इस तरह से मैंने कितनी ही बार ये 5-5 रुपए का Simply Click Card को यूज़ करके Amazon का Gift Card ले लिया है अब दोस्तर भारत NXT पे बहुत ही जल्दी Credit Card launch होने जा रहा है भारत NXT Credit Card तो अगर आप भारत NXT यूज़ करते हैं तो आप Early Access के लिए आज ही Enroll कर लिजे आपको Home Screen पे दिखाई देगा Apply for भारत NXT Card आप इस Banner पे Click करेंगे तो आपके सामने इस तरह का Page आ जाएगा We will be back Your भारत NXT Card promises to be the most rewarding credit card for SMEs Rest Assured you will be among the first few to receive an exclusive invitation from our founders when the भारत NXT Card is launched तो भारत NXT अपना credit card launch करने जा रहा है तो आपको Early Access के लिए Enroll करना पड़ेगा इसके लिए आपको Notify Me पे Click करना है एक Form खुल जाएगा यहाँ देखिए The Most rewarding SME Credit Card आपको यह Form Fill कर देना है User ID में आपको कोई Change नहीं करना है जो User ID वहाँ Soak करेगा उसे As It Is रहने दिना है अब यहाँ पूछ रहा है Do You Have a Credit Card तो अगर आपके पास Credit Card already होगा किसी भी Bank का तो काफी ज़्यादा Chances है आपको पहले यह Card मिलेगा तो मेरे पास Already Almost 50 Plus Credit Cards है तो मैं Yes पे Click करता हूँ फिर आपको Next करना है नेक्स पेज में आपको यहाँ पूछ रहा है What are you looking for in additional credit card तो आपको भाने टानेक्स ट्रिया Credit Card क्यों चाहिए Higher Limit के लिए चाहिए Business Payments के लिए चाहिए Better Rewards and Cashback के लिए चाहिए या फिर कोई Other Reason है तो मैंने चुछ चुछ रहा Better Rewards and Cashback उससे Select करके मैंने Next कर दिया आप अपने मनमुदाबिक कुछ भी Select करके Next कीजिए फिर उसके बाद यहाँ पूछ रहा What is your Occupation आप कलते क्या है Self Employed, Professional है, Salered है, Business Owner है Other है तो मैंने Business Owner Select किया Next पे क्लिक कर दिया Next पे मैं पूछ रहा What are your Typical Business Spends तो आपके जाला दर Business Payments किसलिए होते हैं Vendor Payments, Rent Payments, GST Tax Payments, Utility Payments, Employee Salary, Software Expenses, Advertising, Marketing, Promotional Expenses तो आप अपने मुदाबिक यहाँ पे Multiple Options चूज कर सकते हैं फिर नीचे पूछ रहा What is your Envered Turnover तो आपको अपना Approximately Turnover Select करना है मैंने पहला वाल Option चूज किया Less Than 25 Lakhs आप भी उसे चूज कर सकते हैं फिर आपको Submit कर देना है फिर आपके सामने इस तक है Message आ जाएगा The Most Rewarding SME Credit Card Thank You for Registering for the Bharat NXT Card We are Customizing the Best Card for You तो आप जैसे यह Card Launch होगा हो सकता आपको यह Card तुरंत मिल जाए या फिर आपको थोड़ा दिन बात मिल जाए लेकिन आपको अपना Response इस Form को Submit करके भड़े देना है आज से कर तो वीडियो अच्छा लगाओगा वीडियो को प्लीज एक Like करना ना बूले